जय हिंद दोस्तों, मैं हूं अनूप और आप सब लोग देख रहे हैं GlobalConflicthindi। तो दोस्तों, आप सब लोगों को पता ही होगा कि इंडियन Navy के फाइटर एयरक्राफ्टों के टेंडर को लेकर अमेरिका और फ्रांस के बीच में घमासान हो रहा है। पर दोस्तों, अब बताया जा रहा है कि अमेरिका को फ्रांस की तरफ से और एक बड़ा झटका दिया जा रहा है और शायद एयरफोर्स के एक टेंडर में भी अमेरिका को फ्रांस से ही बड़ा झटका मिले। दोस्तों, आज के इस वीडियो में आप लोगों को बताऊंगा कि किस तरीके से इंडियन एयरफोर्स के सामने फ्रांस और अमेरिका दोनों की तरफ से ही अपने बड़े और महत्वपूर्ण फाइटर एयरक्राफ्टों का ऑफर तो रखा गया था, लेकिन Navy के बाद अब एयरफोर्स के टेंडर भी अमेरिका के हाथ से खिसक के अब फ्रांस के तरफ जा रहा है। तो डिटेल में जानने के लिए वीडियो के आखिर तक बने रहिए और चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक जरूर कीजिए। दोस्तों, रिपोर्ट के मुताबिक इंडियन एयरफोर्स के जो महत्वपूर्ण फाइटर एयरक्राफ्टों के टेंडर है, इसे जीतने के लिए फ्रांस और अमेरिका दोनों के तरफ से ही बड़े मात्रा में प्रयास चलाया जा रहा है। पर इस प्रयास में अब साफ साफ लग रहा है कि पल्ला फ्रांस का ही भारी है और डील अमेरिका के हाथ से खिसक रहा है। दोस्तों, वैसे अगर देखा जाए तो अमेरिका के द्वारा भारत के सामने एयरफोर्स के टेंडर के लिए अपने तीन एयरक्राफ्टों का ऑफर रखा गया है, जिनमें बोइंग कंपनी की तरफ से दो एयरक्राफ्टों का ऑफर रखा गया है, मतलब बोइंग के F A eighteen super hornet block three और F fifteen E X eagle two जैसे एयरक्राफ्ट है। तो वहीं पे अमेरिकी कंपनी लॉकहीड मार्टिन की तरफ से भी अपने नए नए एफ ट्वेंटी वन फाइटर एयरक्राफ्टों का ऑफर रखते हुए एयरक्राफ्टों को लेकर कई तरीके के दावे किया गया है। पर दोस्तों, ये सभी के सभी दावे अब धराशायी होने वाला है। हाल ही में ही कुछ रिपोर्टों की तरफ से दावा किया गया था कि लॉकहीड मार्टिन की तरफ से भारत के सामने जो एफ ट्वेंटी वन फाइटर एयरक्राफ्टों का ऑफर रखा गया है, उन्हें लाइट कॉम्बैट एयरक्राफ्ट तेजस और सुखोई थर्टी एम के आई एयरक्राफ्टों के बीच के एयरक्राफ्ट के रूप में कंपनी की तरफ से दावा करते हुए बताया गया है कि एक तरफ जहां पे स्वदेशी एयरक्राफ्ट मतलब तेजस एयरक्राफ्ट हल्के वजन का एयरक्राफ्ट है और भारत के बेड़े के सबसे ताकतवर तरीन और सबसे बड़े मात्रा में इस्तेमाल होने वाला aircraft Sukhoi thirty M K I heaviest aircraft है या फिर कहते हो हैवी वेट एयरक्राफ्ट है, तो वहीं पे एफ ट्वेंटी वन इन दोनों एयरक्राफ्टों के दरमियान का भूमिका को निभाएगा। बेसिकली दोस्तों, इस सभी जानकारी लॉकहीड मार्टिन के वाइस प्रेसिडेंट विलियम ब्लेयर की तरफ से रखा गया है और उनका यह भी कहना है कि ये जो एफ ट्वेंटी वन फाइटर एयरक्राफ्ट है ये असल में एक नया वेरिएंट है। हालांकि मीडिया में एफ ट्वेंटी वन फाइटर एयरक्राफ्ट को एफ सिक्सटीन एयरक्राफ्टों के ब्लॉक सेवेंटी सेवेंटी टू एयरक्राफ्टों के ही एक अपग्रेडेड वेरिएंट के रूप में देखा जा रहा है और इनमें कुछ नए इक्विपमेंटों के इस्तेमाल का बात कहा जा रहा है। दोस्तों, एफ ट्वेंटी वन फाइटर एयरक्राफ्ट को अगर देखा जाए तो अभी से दावा किया जा रहा है कि ये जो एयरक्राफ्ट है ये maximum take off weight twenty one ton के कैटेगरी के है, जबकि अगर भारत के राफेल एयरक्राफ्ट को देखा जाए तो ये twenty four point five ton category का एयरक्राफ्ट है और Sukhoi thirty M K I thirty four point five ton category का है। और तेजस मार्क वन जहाँ पे फोर्टीन टन कैटेगरी का है तो वहीं पे Tejas mark two seventeen point five ton category का है। मतलब यहाँ पे अगर एयरक्राफ्टों को एक के बाद एक अपने वजन के हिसाब से कैटेगराइज किया जाए तो L C A mark one, L C A mark two के बाद जहाँ पे एफ ट्वेंटी वन एयरक्राफ्ट आता है तो वहीं पे इन एयरक्राफ्टों से हैवियर एयरक्राफ्ट राफेल और उसके बाद सबसे हैवी एयरक्राफ्ट सुखोई थर्टी एम के आई है। अब दोस्तों, कंपनी की तरफ से एफ ट्वेंटी वन एयरक्राफ्टों को लेकर और भी कई तरीके के दावे किया गया है, जैसे जैसे कि इन एयरक्राफ्टों में नया और आधुनिक active electronical scan array radar के साथ साथ कई तरीके के नया एवियोनिक्स रिलेटेड और कॉकपिट रिलेटेड इक्विपमेंटों का इस्तेमाल किए जाने का बात कहा जा रहा है। इवन लॉकहीड मार्टिन की तरफ से तो ये भी दावा किया गया है कि एयरक्राफ्टों में ऐसे कई सारे कंपोनेंटों का इस्तेमाल किया जा रहा है जो एफ थर्टी फाइव और एफ ट्वेंटी टू जैसे स्टेल्थ एयरक्राफ्टों से इनहेरिट किया गया है। कंपनी की तरफ से अपने दावेदारी को पक्का करने के लिए भारत के सामने यह भी प्रस्ताव रखा गया है कि अगर इन एयरक्राफ्टों को भारत के द्वारा एक सौ चौदह फाइटर एयरक्राफ्टों के टेंडर के अंतर्गत परचेस किया जाता है तो इन एयरक्राफ्टों को मेक इन इंडिया इनिशिएटिव के अंतर्गत भारत में मैन्युफैक्चर भी किया जाएगा। और अगर भारत की तरफ से कहा जाता है तो इन एयरक्राफ्टों को केवल मात्र भारत के लिए ही बनाया जाएगा और किसी भी देश को भारत के अलावा इन एयरक्राफ्टों को कंपनी नहीं बेचेगा। हालांकि जब भी एयरक्राफ्टों को लेकर इसे एफ सिक्सटीन के साथ कंपेयर किया जाता है तो इसे भी काउंटर करने के लिए लॉकहीड मार्टिन की तरफ से कई तरीके के दावे किया गया है। और लॉकहीड मार्टिन का कहना है कि जो एयरक्राफ्ट है ये एफ सिक्सटीन एयरक्राफ्ट नहीं है बल्कि एफ सिक्सटीन से संपूर्ण अलग एयरक्राफ्ट है और एयरक्राफ्टों के एयरफ्रेम से लेकर एयरक्राफ्टों के इंजन और इंजन से लेकर एयरक्राफ्टों के जो सर्विसिबिलिटी या फिर कहे तो एयरक्राफ्ट के जो ऑपरेशनल लाइफ है ये एफ सिक्सटीन से काफी आगे है। इवन कंपनी की तरफ से हाल ही में यह भी दावा किया गया है कि ये जो एयरक्राफ्ट है ये एफ सिक्सटीन एयरक्राफ्टों के मुकाबले में चालीस प्रतिशत अधिक beyond visual range air to air मिसाइलों को कैरी कर सकेगा और एयरक्राफ्टों में एमरैम के सबसे आधुनिक वेरिएंट मतलब एक सौ साठ किलोमीटर रेंज वाले मिसाइलों को भी लगाया जा सकेगा। हालांकि दोस्तों लॉकहीड मार्टिन कंपनी की तरफ से या फिर कहे तो अमेरिका की तरफ से इंडियन एयरफोर्स के इन टेंडरों को जीतने को लेकर जितने भी दावे किया जाए और जितने भी ऑफर किया जाए, फिलहाल ऐसे रिपोर्ट आ रहा है कि इन सभी चीजों के बावजूद ये जो टेंडर है धीरे धीरे अमेरिका के हाथ से खिसक रहा है और सीधा फ्रांस के फड़ले पे जाके गिर रहा है। क्योंकि रिपोर्ट में यही बताया जा रहा है कि इंडियन एयरफोर्स की तरफ से राफेल एयरक्राफ्टों के अतिरिक्त एयरक्राफ्टों के ऑर्डर को लेके भी सोच विचार किया जा रहा है और शायद इंडियन एयरफोर्स राफेल एयरक्राफ्टों के ऑर्डर को रिपीट कर सकता है। मतलब छत्तीस राफेल एयरक्राफ्टों को खरीदने के बाद शायद और अतिरिक्त मात्रा में डसॉल्ट एविएशन के राफेल एयरक्राफ्टों को खरीदने को लेकर इंडिया और फ्रांस के बीच में डील हो सकता है। दोस्तों यहाँ पे आपके जानकारी के लिए बता दूं कि छत्तीस राफेल एयरक्राफ्टों को खरीदने के कुछ ही महीनों के बाद ऐसे भी खबर आया था कि एक फॉलो ऑन डील के अंतर्गत शायद भारत के द्वारा और छत्तीस एयरक्राफ्टों को खरीदा जाए। और अब रिपोर्ट में दावा किया जा रहा है कि इंडियन एयरफोर्स के कुछ वरिष्ठ अधिकारियों की तरफ से गवर्नमेंट के सामने ये प्रस्ताव रखा गया है कि फ्रांस के साथ कोई गवर्नमेंट टू गवर्नमेंट डील के अंतर्गत एडिशनल राफेल मतलब छत्तीस और राफेल को खरीदा जाए। हालांकि दोस्तों आपके जानकारी के लिए बता दूं कि इससे पहले के जो एयरफोर्स के चीफ थे उनके द्वारा एडिशनल राफेल एयरक्राफ्टों को खरीदने को लेकर काफी अधिक समर्थन दिया गया था, लेकिन नए एयरफोर्स के चीफ की तरफ से एक सौ चौदह फाइटर एयरक्राफ्टों को खरीदने को लेकर ही अधिक तवज्जो दिखाया गया, जिस कारण ये जो पुराने बातचीत था उसे एक तरीके से स्थगित किया गया। लेकिन फिर से अगर छत्तीस एडिशनल राफेल खरीदने को लेकर बातों को उठाया जा रहा है तो यहाँ पे दोस्तों कुछ ना कुछ संभावनाएं हैं। हालांकि आपके जानकारी के लिए बता दूं कि इससे पहले भी एक सौ छब्बीस फाइटर एयरक्राफ्टों को खरीदने का बात उठा था, जहां पे केवल मात्र छत्तीस राफेल एयरक्राफ्टों को खरीद के ही टेंडर को स्क्रैप किया गया था। और इस बार फिर से एक सौ चौदह फाइटर एयरक्राफ्टों को खरीदने का बात उठा है और यहाँ पे भी अगर छत्तीस राफेल एयरक्राफ्ट को खरीद के टेंडर को स्क्रैप किया जाता है तो ये इंडियन एयरफोर्स के लिए एक चिंता का विषय हो सकता है, क्योंकि एक सौ चौदह फाइटर एयरक्राफ्टों की आवश्यकता को अगर केवल मात्र छत्तीस एयरक्राफ्टों के द्वारा पूरा करने का इरादा बनाया जाता है तो ये जहाँ पे पूरा नहीं हो सकता है तो वहीं पे टेंडर रद्द होने का सिंपल मतलब ये है कि एयरफोर्स के बेड़े में नए एयरक्राफ्टों को शामिल करने में और समय लगेगा। तो जो डिप्लीटिंग स्ट्रेंथ है मतलब घटता हुआ स्ट्रेंथ है उसे लेकर इंडियन एयरफोर्स को और अधिक चुनौती का सामना करना पड़ेगा। दोस्तों, यहाँ पे आपकी जानकारी के लिए बता दूं कि इंडियन एयरफोर्स की तरफ से 36 राफेल एयरक्राफ्टों को परचेस करने के बाद अगर डैसॉल्ट एविएशन को मिले हुए डीलों को देखा जाए तो उनमें यूनाइटेड अरब अमीरात एक प्रमुख देश है, जिसके द्वारा करीबन 19 बिलियन डॉलर खर्चा करके फ्रांस से करीबन 80 राफेल एयरक्राफ्टों को परचेस किया जा रहा है। हालांकि इंडियन Navy के Deal को लेकर भी आगे बताया जा रहा है कि शायद Navy के द्वारा भी 26 राफेल एम को परचेस किया जाए। और दोस्तों, अगर एडिशनल राफेल एयरक्राफ्टों को नहीं खरीदा जाता है तो शायद भारत दुनिया का सबसे बड़ा राफेल एयरक्राफ्टों के इस्तेमाल करता देश नहीं होगा। पर एडिशनल राफेल एयरक्राफ्टों को खरीदने के साथ साथ फ्रांस के बाद भारत दुनिया का दूसरा सबसे बड़ा देश ऐसा होगा जो राफेल एयरक्राफ्टों को सबसे अधिक मात्रा में इस्तेमाल करेगा। कुल मिलाकर दोस्तों, अगर भारत की तरफ से एडिशनल 36 राफेल एयरक्राफ्टों को परचेस किया जाता है तो ये अमेरिका के लिए बड़ा झटका होगा, क्योंकि अमेरिका की तरफ से लगातार प्रयास किया जा रहा है कि कैसे भी करके इंडियन एयरफोर्स के टेंडर को हासिल किया जाए और इसके लिए अमेरिका के द्वारा जिस तरीके का बड़ा बड़ा ऑफर रखा गया है उस तरीके का ऑफर तो फ्रांस की तरफ से भी नहीं रखा गया। और ऐसे में अगर फ्रांस को फिर से Deal मिलता है तो ये अमेरिका के लिए एक बहुत ही बड़ा शर्मिंदगी का बात होगा। तो सब चलिए थोड़ा सा जानते हैं राफेल एयरक्राफ्टों के बारे में। तो सर, राफेल बेसिकली दो इंजन वाला एक कैनाड डेल्टा विंग के मल्टी रोल फाइटर एयरक्राफ्ट है, जिसे डैसॉल्ट एविएशन की तरफ से बनाया गया है। एयरक्राफ्टों के ए वेरिएंटों के फर्स्ट फ्लाइट 1986 में हुआ था, जबकि इसके सी वेरिएंट के फर्स्ट फ्लाइट 1991 को हुआ था। एयरक्राफ्ट को आज से करीबन 22 साल पहले मतलब साल 2001 में शामिल करा गया था। और दोस्तों, इन एयरक्राफ्टों को फिलहाल फ्रांस और भारत के अलावा कई सारे देशों के द्वारा इस्तेमाल किया जा रहा है। डैसॉल्ट एविएशन के अगर राफेल एयरक्राफ्टों को देखा जाए तो इसका तीन वेरिएंट है, मतलब राफेल सी, राफेल डी और राफेल एम, जिनमें राफेल सी असल में सिंगल सीटेड वेरिएंट है, Rafale D twin seated variant है और राफेल एम मरीन वेरिएंट है। राफेल एयरक्राफ्टों के अगर आकार को देखा जाए तो इसका लंबाई करीबन 15.27 मीटर मतलब 50 फीट 1 इंच है, तो वहीं पे इसका विंग स्पैन करीबन 10.9 मीटर मतलब 35 फीट 9 इंच है। इसका हाइट 5.34 मीटर मतलब 17 फीट 6 इंच है, तो वहीं पे इसके विंग एरिया करीबन 45.7 मीटर स्क्वायर मतलब 492 स्क्वायर फीट है। एयरक्राफ्ट के एम्प्टी वेट करीबन 9850 किलोग्राम से लेके 10600 किलोग्राम तक है, जबकि इसके ग्रॉस वेट करीबन 15000 किलोग्राम और मैक्सिमम टेक ऑफ वेट करीबन 24500 किलोग्राम है। एयरक्राफ्ट के फ्यूल कैपेसिटी करीबन 4000 किलोग्राम से लेके 4700 किलोग्राम तक है और इसमें दो इंजनों का इस्तेमाल किया गया है जो Snecma M eighty eight four E turbofan engine है। और दोस्तों, इन इंजनों का ड्राई थ्रस्ट करीबन 50 किलोन्यूटन और आफ्टर बर्निंग थ्रस्ट करीबन 75 किलोन्यूटन है। दोस्तों, ये एयरक्राफ्ट हाई ऑल्टीट्यूड में मार्क 1.8 की रफ्तार में उड़ान भर सकता है, जबकि लो ऑल्टीट्यूड में यही रफ्तार मार्क 1.1 होता है, जबकि ये एयरक्राफ्ट सुपर क्रूज भी कर सकता है और इसकी सुपर क्रूजिंग कैपेबिलिटी मार्क 1.4 है। एयरक्राफ्ट के कॉम्बैट रेंज करीब करीब 1850 किलोमीटर है, जबकि इसके फेरी रेंज करीबन 3700 किलोमीटर है। एयरक्राफ्ट के सर्विस सीलिंग 15,835 मीटर मतलब 51,952 फीट है। तो वहीं पे ये जो एयरक्राफ्ट है प्लस नाइन जी से लेकर माइनस थ्री पॉइंट सिक्स जी के दबाव झेल सकता है, जबकि इमरजेंसी कंडीशन में यह भी दावा किया जाता है कि एयरक्राफ्ट प्लस इलेवन जी के दबाव झेल सकता है। एयरक्राफ्ट में हथियार के रूप में इकतीस मिलीमीटर के कैनन का इस्तेमाल किया गया है, जबकि इसके अलावा इसमें करीबन चौदह हार्ड पॉइंट है।
इन हार्ड पॉइंटों में करीब करीब 9500 किलोग्राम के पेलोड लेने का क्षमता है, जबकि एयर टू एयर मिसाइल के रूप में ये जो एयरक्राफ्ट है ये एमबीडीए के माइका, मीटियोर और मैजिक टू जैसे मिसाइलों को कैरी कर सकता है। और एयर टू ग्राउंड मिसाइल के रूप में एमबीडीए के Apache, Storm Shadow, A S M Hammer, G B U twelve P two, A S thirty L, Mark eighty two जैसे हथियारों को कैरी करता है। और एयर टू सरफेस के रूप में एमबीडीए के एम थर्टी नाइन एक्सॉसेट मिसाइल और परमाणु हथियार के रूप में A S M P A nuclear मिसाइलों को ये कैरी कर सकता है। तो दोस्तों ये था आज का वीडियो। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ में बना हुआ बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि आप मेरा वीडियो देख पाए सबसे पहले। जय हिंद।